यूपिये ने 44 सीटों पर बढ़त बना रखी है इस ग्राफिक्स में जितना ग्रीन एरिया है वो यूपिये था बड़ी खबर मिल रही है अकिलेश यादव 63,449 वोटों से आगया है डिमपल यादव ने भी बड़त बनाई हुई है और मुलायम परिवार से जूड़ी ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं परिवार के चार कैंडिडेट इस वक्त आगे चल रहे हैं और बड़े अंतर के साथ में आगे हैं बिलकुल और यहां हम जिनकी बात यूपी कर रहे हैं दरसल अब ये आएंग डिया गड़ बंदन है और जिसको पीडिये नाम दिया उत्तरप्रदेश में अखिलेश यादव ने अक्षय यादव भी आगे चल रहे हैं अक्षय यादव भी आगे चल रहे एक बड़ी लीड लेते हुए दिख रहे हैं वही अखिलेश यादो कन्नौच से वो भी आगे चल रहे हैं और यहां पर भी बड़ा फासला दिख रहा है बात कर लें जिंपल यादो की मैंपुरी से चुनाव मैदान में हैं और वो भी आगे चल रही है और बड़ा अंतर इन् लगबाद वोटों से पीछे चल रहे हैं तो पांच कैंडिडेट थे यादव परिवार के जिसको लेकर मिन का सियास्ट भी और अक्षे यादव भी आगे हैं 581818 वोटों के साथ में अक्षे यादव इस वक्त आगे चल रहे हैं यानि कि यह जो चार सीटे हैं एक तरह से कह सक बिल्कुल और जवाद साब कुछ कह रहे थे शायरी सुना रहे थे जनता पाटी ने जो इलेक्शन मोड दूसरे फेस के अंदर स्टार्ट करा जो अनलगल बाते मानी आदरनी प्रधान मंत्री जी ने स्टार्ट करी मंगा सूत को लेकर के भैस को लेकर के उसके बाद जो है ओर आरक्शन के मुद्द्द को लेकर के तमाम चीजे कही लेकिन जनता बहुत जादा स्मार्ट है और बहुत जादा कणेक्टेड है अपने मुद्दो को लेकर के तमाम जگह पर जिस घूट पहलानी की बात भारती जनता पार्टी ने की अब तो आज की रेट में की बात चलेगी नफरत की बात को भारती जंता पार्टी की ये देश की आवाम उखाड करके फेकने जा रही इसके साफ संकेत आपके स्क्रीन के उपर और ये जो आंकड़े आ रहे इसके अंदर नजर आ रहे हैं वो राहूल गांदी साहब ने बिल्कुल सही कहा था कि महबत की दुकाने खुलने जा रही हैं और नफरत का बाजार बंध होने जा रहा है ये तमाम जगां पर जा करके जो हिंदू-मुसल्मान नेरेटिव चलानी की कोशिश अब आप लोग भी स्वतंत्र होकर के पत्रकारता करिएगा आप लोग देखे हम पहले भी स्वतंत्र थे हम पह सइद साहब पहले भी स्वतंत्र थे आज भी स्वतंत्र है आगे भी स्वतंत्र रहेंगे अगर इंडिया गड़ बंधन की बंति नहीं दिख रही है